सर, आप बगड़ावतों के बारे में बहुत कुछ जानते हैं, तो प्लीज़ हमें ये बताइए कि बगड़ावतों ने कौन कौन से गांव बसाए थे। हमारी ऑडियंस ये जानना चाहती है कि कौन से बगड़ावत ने कौन सा गांव बसाया था।
देखिए, ये तो आप जानते ही हैं कि बगड़ावत 24 भाई थे, तो 24 भाइयों ने 24 गांव बसाए थे। अब वो 24 गांव कौन कौन से थे और कौन से भाई ने कौन सा गांव बसाया था, ये मैं आपको विस्तार से बताता हूँ। बगड़ावतों में जो सबसे बड़े भाई थे तेजाजी, उन्होंने पाटन बसाया था। उसके बाद जो भाई थे वो सेजाजी थे और उन्होंने शिवपुरिया बसाया था। तीसरे नंबर के जो भाई थे sawai bhoj, उन्होंने खेड़ा चोसला बसाया था। नेवाजी ने नेगडिया बसाया था। और उनके बाद जो भाई थे महारावत जी, उन्होंने मालोर बसाया था। भारावत जी ने भागौर बसाया था। अड़सी जी की बात करें तो उन्होंने आसींद बसाया था और भड़सी जी ने बांदर बाड़ो बसाया था। सांवल जी ने पड़ासली बसाया था और मांगू जी जो थे उन्होंने बड़नगर बसाया था। ग्यारहवें नंबर के जो बगड़ावत थे आसाराम जी, उन्होंने आमेर बसाया था। काशीराम जी ने कांवलास बसाया था। गोवर्धन जी ने किड़माल गांव बसाया था। खातड़ जी ने हरमाड़ा गांव बसाया था। कोला जी ने खेजड़ी बसाया था। रामकरण जी ने खारोई गांव बसाया था। जीवन जी ने जवार बसाया था। धन्ना जी ने चैनपुरिया बसाया था। काना जी ने कांवलियास बसाया था। कुबान जी ने पायरा बसाया था। आलदे जी ने अराली बसाया था और मालदे जी ने मंदारियो बसाया था। तेईसवें नंबर के जो भाई थे बालाजी बसाया था और चौबीस नंबर के भाई लाला जी ने आखड़वासी बसाया था। इस तरह से ये 24 भाइयों ने 24 गांव बसाए थे। अब आपको पता चल ही गया होगा कि कौन से भाई ने कौन सा गांव बसाया था।